नमस्कार दोस्तों, कहते हैं कि सच्चा मन भगवान से हर खुआहिश पूरी करवा सकता है सच्ची श्रद्धा से भगवान का स्मरण करना ही भगवान तक पहुचने का एक अकेला रास्ता है लेकिन सच्चे मन और अटूट श्रद्धा में भगवान के मन पसंद वस्त्र धारन किये हो तो बात ही कुछ और होती है आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन से रंग के वस्त्र पहन कर, कौन से भगवान की पूजा करनी चाहिए पूरी जानकारी लेने के लिए देखें हमारी पूरी वीडियो सबसे पहले बात करते हैं भगवान शिव की बोले नात की पूजा करते समय कोशिश करें कि हरे रंग के वस्त्र धारन हो हरा रंग बहुत ही शुब और प्राकर्तिक प्रतीक माना जाता है लेकिन अगर हरा रंग नहीं पहन पा रहे हैं तो उसके जगह लाल, सफेद, पीला, आसमानी और केसरिया रंग के वस्त्र पहन सकते हैं तो वहीं भगवान शिव की पूजा में काले रंग के कपड़े बिलकुल ना पहने ऐसा करने से शिव शंभू नाराज हो सकते हैं और पूर्शो को पूजा करते समय धोती पहननी चाहिए क्योंकि मंत्रो चारण करते हुए पूर्शो को दो से अधिक वस्त्र नहीं धारण करनी चाहिए इसी तरह रामभक्त हनुमान जी की पूजा करते समय नारंगी रंग के कपड़े पहनना शुब है और अगर भगवान गणेश के भक्त हैं और नित्य उनकी पूजा करते हैं तो हरे रंग के वस्त्र धारण करें इससे गणपती बप्पा जल्दी प्रस्न होंगे तो वहीं भगवान विश्नु, साइबाबा या ब्रस्पतिवार के वरत में पीले रंग के वस्त्र धारण करें इसके अलावा सुनहेरा, गुलाबी या नारंगी रंग भी बहन सकते हैं चलिए अब बात करते हैं धन और एश्वर्य की देवी लक्षमी की मालक्षमी की पूजा की समय काले रंग को छोड़ कर आप केसी भी रंग का इस्तमाल कर सकते हैं हालकि शनिदेव को काला रंग पसंद है, इसलिए इनकी पूजा में या शनिवार के वरत या पूजन में काले रंग के वस्तर पहन कर बैठा जा सकता है तो चलिए अब आपको रंगों के बारे में बताते हैं दरसल ईश्वर की पूजा रूपासना में पीले रंग या केसरिया रंग के कपड़े पहनना ज्यादा शुब माना जाता है जोतिश के अनुसार पीले रंग को देवताओ के गुरु ब्रसपती देव से संबंधित माना जाता है गुरु ग्रह आध्यात्म और धर्म के कारग रहे हैं माननेता है कि किसी भी पूजा में पीले रंग के कपड़े पहनने से मन इस्थर रहता है और मन में सकरात्मक विचार आते हैं हिंदु धर्म गरंथों में पीला और केसरिया रंग को बहुत पवित्र माना गया है तो वहीं काले रंग को देखकर मन में अकरात्मक भाव आते हैं इसी वज़ा से पूजा में पीले रंग के वस्तर पहनने चाहिए काले रंग के बारे में कहा जाता है कि ये रंग कुछ भी लोटाता नहीं बलकि सब कुछ सोख लेता है अगर आप किसी भी ऐसी जगहा पर हैं जहां एक विशेश कमपन या शुब उरजा है तो आपके पहनने के लिए सबसे उत्तम रंग काला है क्योंकि ऐसी जगह से आप शुब उरजा ज्यादा से ज्यादा अवशोशत कर सकते हैं इसी प्रकार दुनिया से विदा लेते हुए सफेद रंग के वस्तर में शव को इसलिए लपेटा जाता है क्योंकि उस समय शरीर लाखो करोडों चीजों के संपर्क में होता है और ऐसे में सफेद रंग सबसे अच्छा माना जाता है कि और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद